अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. देखिए सहरी का वक्त हो चुका है और सहरी पाँच मिनट I think थोड़ी सी कम हो चुकी है क्योंकि अभी दूसरा अशरा चालू हो चुका है। तो फटाफट से अब सहरी की तैयारी करते हैं क्योंकि बहुत ही कम टाइम रहता है अभी। सहरी में मैंने चाय रख दी है क्योंकि चाय के बिना तो फिर हेडेक होने लगता है और फिर पालक गोश्त बनाया था तो फिर उसी से सहरी थोड़ी सी कर लेंगे। पेट थोड़ा सा ख़राब है तो फिर हम सोच रहे हैं कि कर्ड राइस खा लेंगे। तो अभी हम फटाफट से फ्रेशन अप हो जाते हैं सहरी के लिए और जैसे ही फ्रेशन अप हो जाते हैं फिर थोड़े से जाम थे तो फिर वो खाने का मन नहीं किया। मैंने ली हूँ राइस और कर्ड ताकि पेट में थोड़ी सी ठंडक बनी रहे और हमारा रोज़ा थोड़ा इजी हो जाए हमारे लिए। मेरी बेटी का भी बिल्कुल मन नहीं था चावल खाने का तो फिर मैंने उसको जब थोड़ा सा कर्ड राइस दे दिया और ये हेल्थ मिक्स पाउडर मैंने बनाई हूँ। इसमें बेसिकली मैंने एक खजूर डाली हूँ क्योंकि मैं अवॉइड करती हूँ शुगर। कोशिश करना चाहिए कि वाइट शुगर कम ही कंज्यूम करें। और देखिए मैं थोड़ी सी पालक गोश्त और राइस खाने लगी हूँ और बेटी को दिया है कर्ड राइस और खजूर और हेल्थ मिक्स ड्रिंक जो दूध में बनाया था। और अभी थोड़ा सा वक्त रहता है बचकर सहरी के बाद तो फिर मैंने सोचा कि नमाज़ से पहले थोड़ा ऑफिस वर्क कंप्लीट कर लूँ। ऑफिस वर्क करने के बाद फिर आ, मैंने सोचा कि कुरान शरीफ की तिलावत कर लेती हूँ। नमाज़ पढ़ के फ़जर की मैंने कुरान शरीफ की तिलावत की है और सोकर उठ गई हूँ। अभी दोपहर का वक्त हो चुका है तो फिर मैंने सोचा कि मैं फ़टाफट से अपना बेड बना लेती हूँ। मैट्रेस प्रोटेक्टर मैंने धोया था मॉर्निंग सहरी के बाद ही तो फिर मैंने उसको अभी इसमें ऐड कर दिया है और फिर ऊपर से मैंने एक कॉटन कॉटन की डबल बेडशीट डाल दी है। हमारा मैट्रेस बेसिकली टेन इंचेस का है तो फिर इसके लिए बहुत सारी चादर लगती है। और कॉटन की मैं ऊपर से इसलिए डालती हूँ कि फिर हमें नींद अच्छी से आती है कॉटन की बेडशीट में। और फिर मैं दाल भिगाने लगी हूँ Iftar के लिए और इमली भिगाने लगी हूँ। और ये है तूर दाल। तूर दाल को मैं अच्छे से वॉश कर लूँगी और फिर उसे भिगने रख दूँगी वन आवर के लिए। और मैं इसमें डालने लगी हूँ कुल्फ़े की भाजी। हमारे यहाँ से कुल्फ़े की भाजी ही कहते हैं। ये डालने से दाल का टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है। मैंने इसमें चार टमाटर हाफ़ कट करके डाल दिए हैं और थोड़ी सी हल्दी और हरी मिर्च डाली हैं। मैं दाल में बहुत सारी हरी मिर्च डालती हूँ और बेसिकली मैं रेड मिर्च अवॉइड ही करती हूँ। तो मैंने सात से आठ हरी मिर्च डाली हैं इसमें और एक चम्मच अभी अदरक लहसुन का पेस्ट डालने लगी हूँ। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर दूँगी।
आप चाहे तो सॉल्ट दाल करने के बाद भी डाल सकते हैं, बट मैं स्टार्टिंग में ही डाल देती हूँ। और फिर इसे हम एक घंटे के लिए भीगने रख देंगे। तब तक दाल भीग लेती है। तो फिर मेरी बेटी अभी गिटार प्रैक्टिस कर रही है और Ramadan के महीने में वो कोशिश कर रही है कि कुछ नात वगैरह प्रैक्टिस करे इसमें। और दुआ कीजिए वो अच्छे से करे। Iftar का वक्त हो चुका है और अभी Iftar में क्योंकि हमारा पेट सही नहीं था तो फिर हमने ट्राई किया कि कुछ मीठा खाएं। बेसिकली गुलाब जामुन और थोड़ा सा फ्रूट चाट और रूह अफ़ज़ा रखा है और कुछ पोटैटो स्माइलीज हमने फ्राई किए थे और फिर इसी से हमने आज अपना Iftar खोला। फ्रूट चाट वैसे बहुत टेस्टी बना था। फिर इशा और तरावी कंप्लीट किया और सोने लगे हैं। अल्लाह हाफिज़।